हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो के अंदर हम स्टडी करेंगे कि अगर हमारा कस्टमर हमें फॉर्म नंबर 13 सबमिट करवाता है और 13 सबमिट करवाने पर हम लो रेट के ऊपर उससे TDS चार्ज करते हैं, क्योंकि इनकम टैक्स के बेस पे अगर कस्टमर्स को लगता है कि उनका टैक्स कम बनता है तो वो form number 13 income tax department से लेकर आता है और हमारे पास जमा करवाएगा, तो हम उसको जो TDS डिडक्ट करेंगे वो लो रेट के ऊपर डिडक्ट करेंगे। वो ट्रीटमेंट कैसे होगा, जब वो हमें फॉर्म जमा करवाएगा तो सबसे पहले हम अकाउंटिंग इन्फो के अंदर जाकर लेजर क्रिएट करेंगे उस पर्सन का जिसका हमने TDS डिडक्ट करना है। जैसे राजन कुमार, राजन कुमार एक पर्सन है जिसका हमने TDS डिडक्ट करना है। सन्ड्री क्रेडिटर के अंदर उसको हम ओपन करेंगे, इस TDS डिडक्टेबल येस करेंगे और यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे वो इंडिविजुअल पर्सन है या कंपनी, इंडिविजुअल पर्सन और डिडक्टी टाइप किस तरह का हमने उसका TDS डिडक्ट करना है। जैसे कमीशन एंड ब्रोकरेज के ऊपर हमने उसका TDS डिडक्ट करना है। और इसके बाद अगर आपने लो रेट के ऊपर TDS डिडक्ट करना है राजन कुमार के, क्योंकि आपको पता है ये जो हमने कमीशन ब्रोकरेज सेलेक्ट किया है इसके ऊपर 10% TDS लगता है, लेकिन मान लेते हैं अकॉर्डिंग टू फॉर्म नंबर 13 जो राजन कुमार से हमने रिसीव किया है हमें 5% TDS लगाना है, तो ये एडवांस TDS एंट्रीज के अंदर आपको जाना है। लेकिन use एडवांस TDS एंट्रीज इस ऑप्शन को लाने के लिए आपने ये राजन कुमार जब आप ये लेजर क्रिएट कर रहे हो यहाँ पर आपने F12 प्रेस करना है और लेजर कॉन्फ़िगरेशन के अंदर आपने ये देखिए लेजर कॉन्फ़िगरेशन है, यहाँ पे allow advance entries in TDS master इसको आपने यस करना है। जैसे ही आप इसको यस करोगे ये use एडवांस TDS एंट्रीज की ऑप्शन आ जाएगी और इसके बाद आपने यहाँ पे यस करना है और यहाँ पे एडवांस TDS एंट्रीज के अंदर ये जो लास्ट ऑप्शन है सेट अल्टर जीरो और लो रेट डिडक्शन, इसको आपने यस करना है। और यहाँ पे ये आपसे पूछेगा कि कौन से नेचर के ऊपर आप ये लो रेट लगाना चाहते हैं और यहाँ पे हम सिलेक्ट करेंगे कमीशन और ब्रोकरेज, ये सबसे ऊपर ऑप्शन है। और ये अकॉर्डिंग टू सेक्शन 197 के बेस पे हमें डिडक्शन मिलती है, ये इनकम टैक्स की आप कह सकते हैं सेक्शन है जिस बेस पे हमें ये डिडक्शन मिलती है, तो लोअर डिडक्शन आपने सिलेक्ट करना है। और जो फॉर्म हमें कस्टमर की तरफ से 13 फॉर्म रिसीव हुआ है उसका नंबर यहाँ पे डालना है और कौन सी डेट से लेकर कौन सी डेट तक उसको ये डिडक्शन मिलेगी। जैसे फर्स्ट फोर टू थाउजेंड सेवनटीन से लेकर thirty first three two thousand eighteen तक यहाँ पे आपने वो पीरियड डालना है जिस पीरियड के अंदर उसको ये 5% की डिडक्शन मिलेगी और यहाँ पे हमने 5% रेट डाल देना है, यानी कि जो भी रेट होगा फॉर्म थर्टीन के अंदर मेंशन होगा हमने कितना TDS डिडक्ट करना है उतना TDS हम डिडक्ट करेंगे। यानी कि यहाँ पे ये रेट डालने के बाद और यहाँ पे पैन नंबर डालने के बाद जब आप इस पर्सन का TDS डिडक्ट करोगे तो ये 10 परसेंट डिडक्ट नहीं करेगा, हमने यहाँ पे 5 परसेंट डाला है तो 5 परसेंट डिडक्ट करेगा। कैसे, आइए मैं आपको अकाउंटिंग वाउचर के अंदर एंट्री डाल के दिखाता हूँ। जैसे मान लेते हैं पहले हम ड्यू कर रहे हैं इस पर्सन का TDS की कितना इससे हमने TDS लेना है और अमाउंट देनी है, और यहाँ पे हम कमीशन एंड ब्रोकरेज सेलेक्ट करेंगे। ये कमीशन का अकाउंट हमने बना रखा है, मान लेते हैं 25,000 की कमीशन हमने देनी है और ये नेचर सेलेक्ट करेंगे 25,000, क्रेडिट करेंगे पार्टी को, नाम है राजन कुमार, राजन कुमार को क्रेडिट करेंगे। और ये देखिए इसने 10% डिडक्ट नहीं किया, अगर ये 10% डिडक्ट करता तो 2500 डिडक्ट करता, इसने 1250 यानी कि 5% TDS डिडक्ट किया है, क्योंकि राजन कुमार के अंदर जाकर हमने मेंशन किया था कि हमने लो रेट के ऊपर TDS लगाना है। तो अगर किसी भी पर्सन को आपने लो रेट के ऊपर TDS डिडक्ट करना है तो वो उसके अकाउंट में जाके जैसे मैंने आपको options बताई वो options आपने फॉलो करनी है। तो मेरे ख्याल से आपको क्लियर है। और इसके बाद आपने राजन कुमार की पेमेंट वाउचर में जाके पेमेंट कर देनी है, वो पेमेंट आपको मैंने पिछली वीडियोस के अंदर बता रखी है। तो इस वीडियो के अंदर हम इतना ही रखेंगे कि क्या।